दोस्तों आप लोगोंने करिश्मा कपूर की सूपर एड फिल्म रिष्टे दो देखी होगी इस फिल्म में करिश्मा कपूर और अनिल कपूर की जोड़ी को दिखाया गया था दोस्तों करिश्मा कपूर का जन 25 जूनों ने 174 को मुंबे में हुआ ये कपूर खांदान की इकलोथी ऐसी बेटी ही थी जिन्होंने सबसे पहले बॉलिवुड में कदम रखा इन्होंने अपने करिश्मा कपूर का करियर शुरू होने से पहले खत्म हो चुका था लेकिन करिश्मा कपूर ने कभी हार नहीं मानी लगादार अपने करियर को आगए बढ़ाने की कोशिश में लगे रही जिसका नतीजा ये हुआ कि उनको एक सूपर डूपर हिट फिल्म मिली जिसने इनके करियर को पूरी तरह से बदल कर रख दिया वो फिल्म थी राजा इंदस्तानी जिसमें इनके अपोजिट आमिर खान देखे गए इस फिल्म इनका शांदार अभी ने देखने को मिला था और दर्शकों ने इनके करियर की गाड़ी चल पड़ी फिर कभी इन्होंने पीछे मुड कर नहीं देखा करिश्मा कपूर नाखेवल अपनी फिल्मों को लेकर सुर्खियों में रहती थी बलकि इनका लव अफेर भी अख़बार की हेडलाइन हुआ करता था इनका लव अफेर अभिशेक बच्चन के साथ खूब चला इन दोनोंने सगाई भी कर ली लेकिन सगाई साल भर भी नहीं चली बीच में इन दोनों की सगाई टूट गे जिसकी वज़े से करिश्मा कपूर काफी ज़्यदा परेशान रहने लगी लेकिन इसी बीच इनकी लाइफ में संजा कपूर आए और करीब एक साल डेट करने के बाद करिश्मा कपूर ने 29 सितमबर 2003 को बिजनसमें संजा कपूर से शादी कर ली शादी के बाद करिश्मा कपूर को एक बेटा और एक बेटी हुई लेकिन बात करें करिश्मा कपूर के बेटे की तो करिश्मा कपूर के बेटे का नाम कियान राजकपूर है कियान राजकपूर का जन्द साल 2010 में हुआ फिलहाल कियान राजकपूर 9 साल के हैं ये दिखने में काफी क्यूट नजर आते हैं फिलाल अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे रहे हैं जिसकी वज़े से ये फिल्में में डेब्यू नहीं करना चाहते हैं आपकी जानकर गरी के लिए बता दें कि करिश्मा कपूर अपने बेटे को सोचल मीडिया से दूर रखती है और साथ ही इनको मीडिया के सामने बहुत कम लेकर आती है जिसकी वज़े से इनके बेटे के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं पर ये कहना गलत नहीं हुआ कि आगे चलकर कियान राज कपूर अपनी मा के तरह सफलकलाकार बनेंगे तो दोस्तों आप सबी को करिशम कपूर का बेटा कैसे लगा आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएगा और बॉलवर्ट से जोड़ी और बेख़वनों के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा